मैं यह नहीं कहूंगा कि आप अपने मन के पसंद की गाड़ी ना खरी दिये मैं सिर्फ यह कहूंगा उसे तब हलो नमस्ति पेचिक प्रोज मैं हूं मनी शाउज और यह है पेचिक प्रॉफिट इंडिया का पहला यूट्यूब चैनल जो आपके साथ बात करता है आपके ही फिनांशल फीडम के बारे में इस चैनल पे मैं नए विडियो बनाता हूं फोट फोर्टीन और ट्विट तारीक क और यह विडियो में बनाता हूं हिंदी और इंग्लिश में ताकि आप अपने लैंगविज प्रेफरेंस के हिसाब से यह विडियो देख सके इस वीडियो को चालू करने से पहले मैं आप सबी का तहे दिल से शुक्रिया आता करना चाहता हूं क्यूंकि आज यह विडियो हम कर आज आप पहली बार इस चैनल पर आये हैं तो प्लीज मेरी इस डेडिकेशन को देखकर इस वीडियो के कॉंटेंट को देखकर जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा ताकि आपको आने वाले हर वीडियो का इंफरमेश से सैलरी से अपना फिनांशल फ्रीडम कैसे पासकते हो इस वीडियो में आपके साथ बात करूंगा ऐसे पांच तरीकों के बारे में जिससे बैंक्स और फिनांशल इंस्टिउशन ने आपको लूंस की आदत लगा दी है तो चलिए बात करते हैं पहले टॉपिक के बारे में है जो है एलेक्ट्रोनिक्स क्या आपने कभी एक पचास साथ सतर असी हजार रुपे का फोन खरीदा जिसकी आपको ज़रूरत नहीं थी और आपने यह खरीद लिया क्योंकि वह एक अच्छी डील में मिल रहा था अच्छे एमाइस कीम पे मिल रहा था इल्ट्रोनिक्स एक काटिगरी है जो बहुत टेम्टिंग है लोगों के लिए एक अच्छा फोन खरीद लेना जो लाक सवा लाक आज सकल तो डेड़ डेड़ लाक रुपे के फोन मिलते हैं एक सवा लाक रुपे का फोन खरीद लो क्रेडिट काट स्वाइप कर लो और आने वाले 15 महीनों के लि और आने वाले टाइम में और ज्यादा कॉमन होने वाला है वह है शौपिंग मॉल्स और डेपार्टमेंटल स्टोर्स में भी एमाय का कॉंसेप्ट आ गया है यह कॉंसेप्ट अभी थोड़े साल पहले चालू हुआ था ऑनलाइन सेल्स के चक्कर में आज की तारिक में जो हम कॉंसेप्ट वही है क्यों आपको 15 या 20,000 के एक्ष्ट्रा कपड़े खरीदने हैं only because आप उन्हें इमाय पर खरीद सकते हो आप उन्हीं कपड़ों को या उनके जैसे ही क्यासी दूसरे कपड़ों को तीन महीने बाद छे महीने के बाद खरीद सकते हो तीसरा तरीका है जो सबसे जादा common है वो यह है कि ठीक है आपने shopping mall में या departmental store में कुछ भी EMI पे नहीं खरीदा आपने अपना phone EMI पे नहीं खरीदा आपने 20,000 का ही phone खरीदा लेकिन आपने swipe किया आपका debit या credit card और immediately आपको एक दिन में phone आ जाएगा कि sir congratulations आपने यह चीज खरीदिये इतने रुपे की और अगर आप चाहें तो इस amount को आप EMI में convert कर सकते हैं यह सिरिफ एक तरीका है ताकि banks आपको पहले 0% EMI का लालच देंगे फिर थोड़ा टाइम जब आपको आदत हो जाएगी तो फिर वह 0% 1% 2% 3% 5% 10% तक बन जाएगा एक बार किसी को आद में बहुत जादा common हो जाएगा मेरे हिसाब से लेकिन मैं चाहूंगा कि आप इस तरीके से हमेशा दूर रहें और वो है salary day loans आप यह वीडियो को देख रहे हैं 24 या 25 February को February में तो खेर सिर्फ चार या पांच दिन बचे हैं महीना खतम होने के लिए समझ लीजिए आप यह मे दिखेगा कि आपको मिलेंगे 10,000 रुपए आपके bank account में immediately और आपको पहली तारीकों देने होंगे 10,200 रुपए हमारी company को वापस यह 200 रुपए हैं आपका interest यह 10,000 रुपए हैं आपका principal loan amount यह जो कंपनिया है यह आजकल देती हैं आपको salary day loans यह वापस एक तरीका है आपक ज़्यादा loans लें क्योंकि interest में पैसा कमाना और lifestyle loans देना सबसे आसान तरीका है लोगों को tempt करने का पांचवा और आखरी तरीका ऐसा है जो एक ऐसी lifestyle choice है जो आप लेते हो और जब वो लेते हो तब आपको पता भी नहीं चलता है कि यह आपको कितने आने वाले time तक परेशान कर सकती है और वो है आपका car या bike loan में को पता नहीं कितने लोग मिलते हैं जो हमेशा कहते हैं मुझे एक सिदान ही खरीद नहीं कि छोटी गाड़ी या hatchback में वह फील नहीं आता है मुझे यह समझ में नहीं आता है कि दो लाक रुपे की bike में ऐसा क्या नया फील आ जाता है जो आप स्टार्टिंग में ही लेना चाहते हो आपकी जैसे जैसे salary बढ़ती है आप वैसे एक डेड़ साल में भर सकते हो लेकिन नहीं लोगों को सीधा पांच लाग रुपया डाउन पेइमिंट करनी है और पंद्रा लाग रुपय की गाड़ी खरीद नहीं जो मेरे समझ के बाहर है मैं यह नहीं कहूंगा कि आप अपने मन के पसंद की गाड़ी ना खरी दिये मैं लोगों को फाइदा होगा और एक बैंक एक इंवेस्ट अपसे के रखके खरीद सकते ना नहीं आशा करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया कर आप को आज का वीडियो पसंद आया तो रूशल मीडिया पर इसे शेर करना ना भूलिएगा खास करके इसे प्लीज उन दोस्तों के साथ या चाहने वालों के साथ शेयर कीजे जिसके बारे में आप जानते हो कि उनको ऐसे छोटे मोटे लूंस लेने की आदत है आज के लिए बस इतना ही अब आपसे मुलकात होगी आने वाले अगले वीडियो में तब तक के लिए मुस्काराते रही है अपने चाहने वालों का ध्यान दीजे और खुश रहेंगे कचिंग